News Today Network, Uttarakhand का भरोसेमंद डिजिटल न्यूज चैनल।
नमस्कार, News Today Network के उत्तराखंड बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। इस खास बुलेटिन में हम आपको खबरों के साथ साथ हर रोज उत्तराखंड की एक जानी मानी हस्ती के बारे में भी जानकारी देंगे। तो चलिए बुलेटिन की शुरुआत करते हैं हेडलाइन से। प्रदेश में आज से खुल जाएंगे पहली से 12वीं कक्षा तक के स्कूल, जारी हुए दिशा निर्देश। मुख्यमंत्री Pushkar singh dhami ने सचिवालय के विभिन्न अनुभागों का किया निरीक्षण, अधिकारियों को दिए जरूरी निर्देश। कोविड नियमों के पालन को लेकर सख्त हुई हाईकोर्ट, सरकार से मांगा लापरवाही का जवाब। महिलाओं के संग हो रहे दुराचार के लिए कांग्रेस का प्रदर्शन, भाजपा पर साधा निशाना। विधानसभा चुनाव से पहले सोशल मीडिया में छिड़ी भू कानून की जंग, पूर्व सीएम हरदा भी हुए इस जंग में शामिल। उत्तराखंड से दिल्ली जाने तक का रास्ता हुआ साफ, यूपी सरकार से अनुमति के बाद चलेगी Roadways बसें। भारतीय रेलवे ने पेंशनरों के लिए की बड़ी घोषणा, बुलेटिन में देखें क्या है Pension प्रोसेस को सरल बनाने का पूरा तरीका। उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा आयोग ने शिक्षक के 2003 पदों पर निकाली भर्ती, आज है आवेदन की अंतिम तारीख। अब खबरें विस्तार से। शिक्षा मंत्री अरविंद पांडेय ने आज शिक्षा विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक कर 8 जुलाई यानी आज से स्कूल खोले जाने के निर्देश दिए हैं, जिसको लेकर आदेश भी जारी हो गए हैं। शिक्षा मंत्री ने कक्षा 1 से 12वीं तक के सभी स्कूलों को खोले जाने के निर्देश दिए हैं। हालांकि स्कूल केवल शिक्षकों के लिए खुलेंगे, छात्रों के लिए अभी स्कूल नहीं खोले जाएंगे। शिक्षकों को ऑनलाइन पढ़ाई कराने के भी निर्देश दिए जाएंगे। वहीं ऑनलाइन पढ़ाई के तहत गूगल प्ले स्टोर से भी छात्रों को पढ़ाई का ऑप्शन दिया जाएगा। छात्रों के लिए स्कूल आने को लेकर शिक्षा मंत्री का कहना है कि इसको लेकर मुख्यमंत्री के साथ वार्ता कर फैसला लिया जाएगा कि छात्रों के लिए कब से स्कूल खोले जाएंगे।
कक्षा 1 से लेकर 5 तक या UKG LKG से लेकर कक्षा 5वीं तक जो नई शिक्षा नीति की पॉलिसी है कि मातृभाषा में बच्चों को पढ़ाया जाएगा, हम उसकी सराहना करते हैं, उसका पालन भी करेंगे। लेकिन कक्षा 6 से 100% सरकारी स्कूलों में, अटल उत्कृष्ट विद्यालयों में खासतौर पर हम इंग्लिश मीडियम पढ़ाएंगे, अटल उत्कृष्ट विद्यालयों में। और इसीलिए हम अटल उत्कृष्ट विद्यालय का हम फीस भी हम बढ़ा रहे हैं। कक्षा अभी इस वर्ष कक्षा 9 और कक्षा 11, इसमें भी हम इंग्लिश मीडियम बच्चों को हम पढ़ाएंगे। जो हिंदी मीडियम से पढ़ के जो बच्चे 10वीं में पहुंच चुके हैं, निश्चित ही उन पर सीधा इंग्लिश मीडियम हम थोपेंगे तो कई बच्चों को दिक्कत आ सकती है, क्योंकि हमारा ये पहला प्रयोग है। इस नाते बच्चों पे किसी प्रकार का कोई बोझ हो ऐसा हम नहीं चाहते।
खबर मुख्यमंत्री Pushkar singh dhami के सचिवालय निरीक्षण की।
मुख्यमंत्री Pushkar singh dhami ने सचिवालय के विभिन्न अनुभागों का निरीक्षण किया। इस अवसर पर उन्होंने विभिन्न पत्रावलियों का अवलोकन भी किया। निरीक्षण के दौरान मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को निर्देश दिए कि शासन स्तर पर प्राप्त होने वाली पत्रावलियों का निस्तारण किया जाए। उन्होंने कहा है कि शासन से जनता के बहुत उम्मीदें होती हैं, यह सुनिश्चित किया जाए कि जन समस्याओं का समाधान शीघ्रता से हो। मुख्यमंत्री Pushkar singh dhami ने साथ यह भी कहा है कि कार्यों में तेजी के साथ ही समयबद्धता एवं कार्यों के प्रति पारदर्शिता का विशेष ध्यान रखा जाए। खबर कोविड नियमों के पालन को लेकर सख्त हाईकोर्ट की। उत्तराखंड में पर्यटक स्थलों पर उमड़ रही टूरिस्टों की बेतहाशा भीड़ और कोविड नियमों की हो रही अनदेखी पर हाईकोर्ट की खंडपीठ ने सख्त रुख अपनाते हुए सरकार को भी चेताया है। इसके साथ ही चारधाम यात्रा मामले में हाईकोर्ट में सुनवाई हुई, जिसमें हाईकोर्ट ने 28 जुलाई तक चारधाम यात्रा पर रोक लगा रखी है। पहले ये रोक 7 जुलाई तक थी। इतना ही नहीं, कोर्ट ने प्रदेश में कोविड नियमों का हो रहे उल्लंघन पर भी सरकार से जवाब मांगा है। खबर कांग्रेस के विरोध की। उत्तराखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष प्रीतम सिंह के आह्वान पर महानगर कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने बढ़ती महंगाई, बेरोजगारी, महिलाओं के साथ हो रही बलात्कार की घटनाओं तथा हरिद्वार कुंभ में हुए कोरोना टेस्ट महाघोटाले के मुद्दे को लेकर प्रदेश भर में जमकर प्रदर्शन किया। रुद्रपुर के बाटा चौक पर भी राज्य की भाजपा सरकार का पुतला दहन किया। इस दौरान महानगर अध्यक्ष जगदीश तनेजा ने कहा है कि भाजपा की राज्य सरकार पूर्ण रूप से फेल हो चुकी है। अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए आए दिन नए नए मुख्यमंत्री बना रहे हैं। आज आम आदमी बढ़ती महंगाई और बेरोजगारी से परेशान हो चुका है, लेकिन सरकार का इस पर कोई भी ध्यान नहीं है।
शुरुआती दौर में इसका जवाब देखें। मैंने कहा कि नौजवान साथियों को रोजगार देने का वादा सत्ता में बैठे हुए लोगों ने किया था, लेकिन 4.5 साल में नौजवान साथियों को रोजगार नहीं मिल पाया। वो सड़कों पर संघर्ष करने का काम करते रहे। जिस तरीके से सरकार ने उपनल के कर्मियों के साथ, मनरेगा के कर्मियों के साथ, पंचायती राज कर्मियों के साथ और 108 के कर्मियों के साथ व्यवहार किया, वो किसी से छुपा हुआ नहीं। अब लगातार मुख्यमंत्री बदले जा रहे हैं, नए मुख्यमंत्री आए हैं, उन्होंने कहा कि हम 6 माह में 22,000 लोगों की भर्ती कर देंगे। कैसे संभव है बताएं मुख्यमंत्री? 6 महीने में भर्ती हो ही नहीं सकती, क्योंकि आप अध्याचन देंगे, उस अध्याचन के माध्यम से आप भर्ती प्रक्रिया प्रारंभ करेंगे, उसका एक लंबा प्रोसेस है। लेकिन सिर्फ जो है जुमलेबाजी करने का काम सत्ता में बैठे हुए लोग लगातार कर रहे हैं और नौजवान साथी सरकार की चाल चरित्र चेहरे को पहचाना है।
खबर सोशल मीडिया में छिड़ी भू कानून की जंग की। देवभूमि उत्तराखंड में भू कानून को लेकर सोशल मीडिया पर अब लोगों ने जंग छेड़ दी है। प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत समेत कई सामाजिक संगठनों का इसे समर्थन भी मिलने लगा है। स्थानीय लोगों का मानना है कि वह अपनी आने वाली पीढ़ी के लिए एक अच्छा उत्तराखंड देकर जाना चाहते हैं, इसलिए वह अपने हक की लड़ाई लड़ रहे हैं, जिससे उत्तराखंड के पहाड़ और जंगल सुरक्षित रह सकें। खबर हल्द्वानी से दिल्ली के लिए चलेगी रोडवेज बसों की। उत्तर प्रदेश ने उत्तराखंड रोडवेज बसों को अपनी सीमाओं में चलने की अनुमति दे दी है। जी हां, अब उत्तराखंड से दिल्ली व अन्य प्रदेशों को आने वाली रोडवेज बसों को दूसरे रास्तों से होकर नहीं जाना पड़ेगा। दरअसल उत्तर प्रदेश ने कोरोना के खतरे के कारण अंतर्राज्यीय बसों के संचालन पर रोक लगा दी थी, जिस कारण उत्तराखंड रोडवेज बसों को दिल्ली व अन्य राज्यों को जाने में खासा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था। हल्द्वानी रोडवेज स्टेशन प्रभारी DN Joshi ने जानकारी दी है और बताया है कि अभी कुछ देर पहले ही आदेश प्राप्त हुए हैं, लेकिन यात्रियों की सहूलियत के लिए जल्द से जल्द तैयारी की जाएगी। कोशिश की जा रही है कि आज ही कम से कम 2-3 बसें रवाना की जाए। खबर Indian Railways के पेंशनरों के लिए। इंडियन रेलवे के पेंशनरों के लिए ज़रूरी खबर है, खासकर उनके लिए जो हाल ही में रिटायर हुए हैं या होने वाले हैं। अगर आपकी पहली Pension बैंक में क्रेडिट नहीं हुई है तो परेशान ना हो। रेलवे बोर्ड ने इसके लिए खास इंतज़ाम किया है। उसने Pension जारी करने वाले अफसरों को भी इस समस्या को तत्काल निपटाने को कहा है। इस पहल को Pension प्रोसेस को सरल बनाना कहा गया है। रेलवे बोर्ड के लेटर के मुताबिक बैंक ऑफ बड़ौदा में जिन रेल कर्मचारियों का Pension खाता है उसमें अधूरी या गलत जानकारी दर्ज है। इस कारण हाल में रिटायर हुए या हो चुके कर्मचारी की पहली Pension खाते में क्रेडिट नहीं हो पाई है। खबर UPHESC में भर्ती की। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग ने सहायता प्राप्त अशासकीय महाविद्यालयों में सहायक आचार्य के 2003 पदों पर भर्ती निकाली है। आवेदन की प्रक्रिया 8 जुलाई यानी आज समाप्त होने जा रही है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। शैक्षिक योग्यता पदों के अनुसार निर्धारित की गई है। अभी आवेदन के लिए आप अपनी स्क्रीन या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए आवेदन लिंक पर जाकर क्लिक कर सकते हैं।
दोस्तों, हमारा यह वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप इसको YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आप Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक करिए और हमारे पेज को फॉलो करें। नमस्कार।